हेलो एवरीवन, मैं विश्वास जोशी U Academy में आपका स्वागत करता हूं। जी हां, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, respiratory system, श्वसन तंत्र, जिसमें हम पिछले लेक्चर में मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग कर चुके हैं, जो श्वास की क्रियाविधि है, जो हम कह रहे हैं यांत्रिक क्रिया है, जो मैकेनिकल क्रिया है, जिसमें हमारा डायफ्राम और इंटरकोस्टल मसल्स और थोरेसिक कैविटी इन्वॉल्व होती है। वो हम मतलब हमने क्या पढ़ लिया था कि हम जो ऑक्सीजन ले रहे हैं, वायुमंडलीय वायु में ऑक्सीजन भी है, ठीक है, अन्य गैसें भी हैं, वो हमने ले ली है, और हम इन जो इनहेल किया है हमने वह अंततः कहाँ पहुंच रही है, लंग्स में पहुंच रही है, और लंग्स में जो मौजूद है गैस, कार्बन डाइऑक्साइड आई है, वो हम बाहर कर रहे हैं, एक्सपायरेशन। क्लियर? तो ये हम लोग पढ़ चुके थे। तो अगर हम देखें हमने क्या पढ़ लिया, तो हमने पढ़ लिया था, हमने यहां पर क्या mechanism of breathing, clear, breathing पढ़ लिया था। मतलब हम कहें कि श्वास की क्रियाविधि पढ़ चुके थे, और जिसमें हमने क्या पढ़ा था, एक पढ़ा था इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन पढ़ा था, और एक क्या पढ़ा था हमने, एक पढ़ा था एक्सपायरेशन। क्लियर हुआ? मतलब उच्च श्वसन और निश्वसन, मतलब इंस्पायरेशन हमने कहा इनहेलेशन, ऑक्सीजन को हमने लिया था, वायुमंडलीय ऑक्सीजन का या वायुमंडलीय वायु का लंग्स में जाना, और क्लियर किस में जाना, लंग्स में, और CO2 का बाहर निकालना, ये लेना और ऑक्सीजन को CO2 को बाहर निकालना। क्लियर? ये हम पढ़े थे। और इसमें क्या-क्या हमने देखा था कि जो इंटरकोस्टल मसल्स है, ये जो ये है हमारी क्या, जो रिब्स है, इनके बीच में हमने कहा था ऐसी क्या होती है, इंटरकोस्टल मसल्स होती है, है ना, ये इंटरकोस्टल ऐसी मसल्स होती है। इसके संकुचन से क्या हो रहा है, इंस्पायरेशन हो रहा है। और दूसरा हमने क्या कहा था, दूसरी हमने कहा था ऐसी हमारी क्या है, एक इंटरनल भी होती है, है ना, ये सब में होती है ऐसी, राइट। तो इनके संकुचन और शीतलन से क्या होता है, एक्सपायरेशन और इंस्पायरेशन। और अगर हम देखें यहां पर ये वाला पार्ट हमने कहा था कि ये वाला पार्ट जो होता है, ये दिख रहा है आपको, ये, ये पूरा एक मेम्ब्रेनस क्या है, ये डायफ्राम है, ये क्या है, डायफ्राम।
ये डायफ्राम होता है, तनुपट होता है, ये भी क्या होता है, नीचे जाता है, है फिर ऊपर चले जाता है सांस लेने में। ये हम पढ़ चुके थे। क्लियर हुआ? अब हमें क्या देखना है कि साथ ही हमने कहा, क्या कहा कि जो हमने एटमॉस्फेरिक जो गैसेस हैं उसमें क्या क्या था, तो हम कह रहे हैं भाई उसमें हमारा यदि देखें हम तो नाइट्रोजन कितना थी, नाइट्रोजन जो N2 है वो 78% है। फिर ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन 29.90, मतलब अप्रोक्सीमेटली हम उसको कितना ले लेते हैं, हम कितना बोल देते हैं 21% हम इनहेल करते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं, है ना। और एग्जैक्टली कितना है, 20.9 समथिंग होता है, जिसको हमने 21% बोला। अब हम कह रहे हैं कि साथ ही साथ क्या है, CO2 है, तो CO2 0.03% है, यह हमने देख लिया। फिर अदर गैसेस भी होती है, साथ ही साथ हम कह रहे हैं वाटर वेपर्स हैं, क्या है, वाटर वेपर्स है, जल वाष्प है। और जल वाष्प कितनी है, तो हम कह रहे हैं 0.5% होती है, कितनी, 0.5%। अब यहां पर एक तो हम बात कर रहे हैं, क्या देखा हमने, हमने इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, ऑक्सीजन इनटेक किया हमने, ले रहे हैं हम, इनहेल कर रहे हैं, और ये क्या है, air out of the lungs. तो यहां पर यदि हम कहें कि क्या-क्या परिवर्तन हुआ, एक शॉर्ट में हम देख लेते हैं, फिर हम आगे पे चलेंगे। क्लियर? तो यहां पर क्या हो रहा है, हमने कितना ऑक्सीजन लिया है, कितना कार्बन डाइऑक्साइड को इधर छोड़ा है, ये हम देखेंगे। यहां इंटरकोस्टल मसल का क्या आ, फर्क पड़ता है, वहां क्या पड़ेगा, ये हम देख लेते हैं उच्च श्वसन और नीच श्वसन में। क्लियर? क्लियर? आइए, मतलब मैं कह रहा हूं यहां पर क्या ओ टू, मतलब हम डायरेक्टली बोल दें यहां पर क्या है, एयर इनटू ऑक्सीजन का लेना। क्लियर हुआ? यहां पर क्या हो रहा है, अब बाहर छोड़ना, मतलब यहां पर अंदर आ रही है लेना और यहां पर बाहर छोड़ना। अब हम यहां पर कह रहे हैं क्या, साथ ही साथ हम कह रहे हैं कि जो थोरेसिक कैविटी है, थोरेसिक कैविटी मतलब जो वक्षी गुहा है, क्या है वक्षी, वक्षी गुहा का आयतन क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, आयतन बढ़ जाता है। आयतन क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, आयतन हो गया, बढ़ गया हमारा। वहीं पर वक्षी गुहा का मतलब थोरेसिक कैविटी का आयतन क्या हो गया, वॉल्यूम क्या हो गया, कम हो गया, घट जाता है। क्लियर हो गया। साथ ही साथ हम कह रहे हैं कि इंटरकोस्टल मसल्स, अंतरपार्श्विक पेशियों में और डायफ्राम में, और किसमें, डायफ्राम में संकुचन होता है। क्या होता है, संकुचन होता है, है ना। इंस्पायरेशन में जब हम उच्च, हम जब सांस ले रहे हैं तो ऑक्सीजन जब हमने अंदर ली तो जो वक्षी गुहा है उसका वॉल्यूम है, आयतन है, वो बढ़ जाता है क्योंकि गैसें अंदर आना है। क्यों होता है? क्योंकि जो अंतरपार्श्विक पेशियां हैं, इंटरकॉस्टल मसल्स है, उसमें भी कौन सी है हमारी एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स क्या हो जाएगी, वो संकुचन हो जाएगा, डायफ्राम भी पूरा फ्लैट हो जाएगा। क्लियर हो गया। वहीं पर एक्सपायरेशन में क्या हुआ, ऑक्सीजन जो हमने ली थी अब अंदर चली गई ऑक्सीजन, तो परंतु एक्सपायरेशन के समय कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो जाती है, बाहर चली जाती है, वक्षी गुहा का आयतन कम हो जाता है। क्लियर। और जो इंटरकोस्टल मसल्स है, अंतरपार्श्विक पेशियां हैं, और डायफ्राम जो है, जो डायफ्राम है वो शिथिल हो जाता है। क्या हो जाता है, शिथिल हो जाता है। क्लियर हो गया। अब हम देखते हैं कि यहां पर इनमें से क्या फर्क पड़ेगा। क्लियर। तो इनमें से यदि हम देख लेते हैं तो एक बार हम यहां पर फिर लिख लेते हैं, इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन या इनहेलेशन, सांस का लेना, और एक्सपायरेशन, है ना, एक्सप्लेनेशन मतलब बाहर निकालना। अब यहां क्या होगा, नाइट्रोजन जो है वो तो 78% ही ले ली हमने, क्लियर। फिर ऑक्सीजन को हमने लिया कितना, 21% ले लिया मतलब, और CO2 को हमने 0.03% ही क्या कर लिया, ले लिया। वायुमंडलीय है, एटमॉस्फेरिक।
एटमॉस्फेरिक गैस है, वायुमंडलीय गैस है, ये सब वायुमंडलीय गैस है ना। क्लियर हो गया? अन्य गैसेस भी होती है पर हमको इन पे विशेष ध्यान रखना। और लाइफ सेविंग कौन सी है बेटा? लाइफ सेविंग कौन सी है हमारी? ऑक्सीजन। अब यहां पर हम जलवाष्प की बात करें, वाटर वेपर की बात करें, जलवाष्प तो हम कितना ले लेते हैं? 0.5% हम जलवाष्प ले लेते हैं। क्लियर हो गया? ठीक है, उधर हमने मैकेनिकल चीजें हैं कि क्या परिवर्तन हुआ, हमारे फिजिकल पार्ट में क्या परिवर्तन हुआ, वो हम इसमें देख चुके हैं। अब एक्सपायरेशन, जब एक्सप्लेन मतलब हम बाहर निकालते हैं तो हमारी नाइट्रोजन कितनी निकल जाती है? पूरी की पूरी निकल गई। अब हम कह रहे हैं कि जो ऑक्सीजन हमने ली थी वो क्या है? 21% है, तो 21% में हमने कितनी छोड़ दी वापसी? हमने छोड़ दी 16%, ध्यान रखिएगा। और कार्बन डाइऑक्साइड कितनी है? ज्यादा हो गई। कार्बन डाइऑक्साइड का यहां पर एक प्रश्न आता है तो उसका ध्यान रखना कि कितनी छोड़ रहे हैं हम, तो वो कितनी है? 4%। यहां पर विशेष ध्यान रखना, क्या बोल रहे हैं हम, विशेष ध्यान रखने की बात है कि हम कार्बन डाइऑक्साइड कितनी निकाल रहे हैं, 4%। क्लियर हुआ? अगली बात हम कह रहे हैं जो वाटर वेपर की बात कर रहे हैं, किसकी? जलवाष्प की बात कर रहे हैं। जलवाष्प की बात कर रहे हैं तो 6.5% क्या करेंगे जलवाष्प को हम क्या करते हैं अपने शरीर से, मतलब हमारे जो फेफड़े हैं, फेफड़ों में जो अल्वेओलाई है वो 4% क्या बना देगी? कार्बन डाइऑक्साइड। उसमें क्या होगा? 6.5% जलवाष्प है, और किसके थ्रू? पूरा ट्रेकिया से होते हुए हमारी नासिका से बाहर चले जाता है। क्लियर है? तो ये ध्यान रखने वाली बात है कि इंस्पायरेशन में तो ऐसी कैसी गैस को ले लेते हैं, इन सब गैस को हम क्या कर लेते हैं, ले लेते हैं, है ना। और हम जब एक्सपायर जब छोड़ते हैं तो हम क्या है, इन सबको इतना गैस को हम क्या कर लेते हैं, हमारे नासिका से, श्वसन मार्ग से क्या कर देते हैं, बाहर निकाल लेते हैं। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, कितना CO2 4% और जलवाष्प 6.5%, ऑक्सीजन 16%। ठीक है, अब हम आते हैं कि इंस्पायरेशन हो गया, एक्सपायरेशन हो गया, और ये किसके अंदर है, ये बाह्य श्वसन के अंतर्गत आया है, इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन। अब हम बाह्य श्वसन में ही हम देखेंगे गैसों का आदान प्रदान, गैसों का विनिमय, ठीक है, EXCHANGE OF GASES। और EXCHANGE OF GASES में पर्टिकुलर किसका आएगा, तो हम एक्सचेंज किसका कर रहे हैं, O2 का और CO2 का, ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का। तो अब हम उसको देखते हैं, आइए। अब हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर ह्यूमन RESPIRATORY SYSTEM में अब बात कर रहे हैं किसका, EXCHANGE OF GASES। EXCHANGE OF GASES मतलब गैसों का, गैसों का आदान प्रदान, गैसों का विनिमय। विनिमय होता है ना एक्सचेंज, या हम क्या बोल रहे हैं, आदान प्रदान, मतलब हम कुछ दे रहे हैं और कुछ ले रहे हैं, हो गया। तो ये हमको क्या देखना है, गैसों का आदान प्रदान। अब हम कह रहे हैं कि गैसों का आदान प्रदान कहां कहां होगा, गैसियस एक्सचेंज किसका होता है, गैसियस एक्सचेंज जो होगा वो किसका होगा, CO2 और किसका, O2 का, इन दोनों गैसेस का होगा ना। क्लियर, ठीक। अब हम चलते हैं, ये देखेंगे कि मुख्य रूप से गैसों का जो आदान प्रदान होता है, क्या उसकी जो प्राथमिक जगह होगी, प्राइमरी साइट जो होगी वो क्या होगी, तो हम कह रहे हैं कि गैसों के, गैसों के विनिमय, गैसों के विनिमय का प्राथमिक स्थल, क्या बात कर रहे हैं, primary site, primary site of gaseous exchange. क्या बोल रहे हैं, primary site of gaseous exchange. तो वो क्या होगी, वो होगी आपकी वायु कुपिकाएं, कुपिकाएं, या हम कहेंगे एल्वेओलाई। क्या हो गई, अल्वेओलाई। और अल्वेओलाई प्राथमिक क्या है, गैसों का प्राथमिक मतलब विनिमय का क्या हुआ, गैसों का या हम कहें वायु का विनिमय का प्राथमिक स्थल कुपिकाएं होती, जिसको हम अल्वेओलाई कहते हैं। और अल्वेओलाई क्या है, structural and functional unit of lungs. ठीक है, हमने क्या कहा, ओवरऑल कहां पर होगा आदान प्रदान, ओवरऑल कहां पर होगा, तो हमने कहा लंग्स में।
फेफड़ों में। और फेफड़ों में ही क्या होगा? कुपिकाएं होती है। हमने देखा था ना कि ये, ये जो है ये नासिका है, नासिका से ट्रेकिया में आ गया, ट्रेकिया से क्या हो गया, ट्रेकिया से ब्रोंकाई हो गई या ब्रोंकस हो गई। और ये ब्रोंकस किस में खुलती है, तो हमने कहा किस में खुल गई, तो हमने कहा भैया किस में खुल गई है, लंग्स में खुल गई। और यहीं पर फिर आगे जाके ये क्या हो गया, अंगूर लता की बात कर ली हमने ये। और यहां पर क्या है, ये ना अल्वेओलस है, अल्वेओलर सेक है। तो ये सब क्या है, यहां पर एक को ले ले तो अल्वेओलाई हो गई है। तो ये प्राइमरी साइट है। क्लियर हो गया। अब हम आगे चलते हैं। ये कंप्लीट, ये ध्यान रखिएगा कि गैसों का विनिमय कहां हो रहा है, तो हम कह रहे हैं किसमें हो रहा है, कुपिका में। और दूसरी बात करें तो किसमें होगा, साथ ही साथ ब्लड और टिश्यूज में, टिश्यू फ्लूइड में, मतलब किसमें हम कह रहे हैं ऊतक द्रव में। कहां होता है, साथ ही साथ गैसों का विनिमय जो होता है वो कहां पर भी होता है, ब्लड और फ्लूइड ऊतक में भी गैसों का विनिमय होता है। क्लियर हुआ? एक तो कहां पर होगा, अल्वेओलाई में, और कहां पर होगा, टिश्यू फ्लूइड में भी होता है। क्लियर है? अब हम और आगे की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, अब यहां अल्वेओलाई में कहां कहां होगा, अल्वेओलाई में किनके बीच में होगा आदान प्रदान, अल्वेओलाई में तो हो ही रहा है, तो हम अल्वेओलाई का बोल रहे हैं कहां पर, हम कह रहे हैं अल्वेओलर एयर में और एट्रियल ब्लड में। कैपिलरी मतलब किसमें होगा, तो यहां पर यदि हम देखें तो इसको देखो, ये हमारी एक क्या हो गई, अल्वेओलाई हो गई है ना, और नीचे क्या हो गई, नीचे हमारी क्या हो गई, ब्लड कैपिलरी हो गई, हो गई ब्लड कैपिलरी। तो ये क्या होगा, यहां से क्या हो गया, यहां से एक CO2 ऊपर चली गई और जो यहां पर O2 थी वो कहां आ गई, ये ब्लड कैपिलरी में आ गई, जो है ना कैपिलरी होगी ना, हमने कैपिलरी देखी थी कि अल्वेओलाई ऑक्सीजन, जो फेफड़ों में ऑक्सीजन होती है तो वो कहां पर आ गई, मतलब ब्लड कैपिलरी में, और मतलब ब्लड से क्या होगा, पूरी बॉडी में चली जाएगी। तो इसीलिए हम बोल भी रहे हैं ना, ब्लड, ब्लड और टिश्यू में भी हो रहा है। क्लियर हुआ? आगे हम चलते हैं। अब यहां पर एक बात आती है कि गैसों का जो विनिमय होता है, क्या बात करेंगे, गैसों का जो विनिमय होता है वो क्या होगा, साधारण विसरण के द्वारा होता है। गैसियस EXCHANGE जो होता है लंग्स में वो किसके द्वारा होता है, सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा होता है। ठीक है, आइए, गैसों का विनिमय, EXCHANGE OF GASES किसके द्वारा होता है, तो हम कह रहे हैं साधारण, साधारण विसरण के द्वारा। किसके द्वारा हो रहा है, साधारण विसरण के द्वारा होता है। हो गया साधारण विसरण के द्वारा, मतलब EXCHANGE OF GASES, EXCHANGE OF GASES किसके द्वारा हुआ, तो हम यहां पर कह रहे हैं किसके द्वारा, सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा। किसके द्वारा हो रहा है, बाय, बाय सिंपल डिफ्यूजन। अब यहां पर हम डिफ्यूजन को समझ लेते हैं। क्या डिफ्यूजन को समझ लेते हैं? जो डिफ्यूजन होता है, जो डिफ्यूजन होता है वो क्या होता है, एक पैसिव, पैसिव क्रिया है। क्या है डिफ्यूजन? एक निष्क्रिय क्रिया है। विसरण क्या होता है? निष्क्रिय क्रिया है। क्लियर? एक ऐसा घटनाक्रम है जिसमें क्या है, कोई भी पदार्थ है, स्पेशली हम किसकी बात करें, जो पदार्थ की और या हम कह रहे हैं गैसों की, तो क्या होगा, ये जो होगा ये अधिक सांद्रता से क्या हो रहा है, अधिक सांद्रता से कहां पर होता है, कम सांद्रता। कोई भी द्रव का जो फ्लो होता है वो अधिक सांद्रता से कम सांद्रता, या हम कहें क्या, हम क्या बोल रहे हैं, अधिक दाब से, अधिक दाब से कम दाब की ओर होता है। क्लियर हुआ? विसरण किसी भी पदार्थ का जो डिफ्यूजन है एक निष्क्रिय क्रिया है, उसमें गैसों का जो फ्लो होता है वो अधिक सांद्रता या अधिक दाब से क्या होगा, कम सांद्रता या कम दाब की ओर होता है। और इसका एग्जाम्पल जो है वो क्या है, गैसों का विनिमय मनुष्य में या अन्य में क्या होगा, एक फेफड़ों में जो गैस का आदान प्रदान होगा वो अधिक दाब से कम दाब की ओर होता है, ये विसरण है। तो अब हम समझ लेते हैं वापसी क्या हो रहा है इसमें। आइए, ठीक है, अब यहां एक चीज और समझ लेते हैं। क्या हम यहां समझ लेते हैं कि प्रत्येक गैस, प्रत्येक गैस का विसरण दाब, विसरण दाब मतलब डिफ्यूजन प्रेशर, डिफ्यूजन प्रेशर जो होगा वही क्या कहलाएगा, आंशिक दाब कहलाएगा। क्या कहलाएगा? आंशिक दाब। आंशिक दाब पार्शियल प्रेशर कहलाता है। क्या कहला रहा है? आंशिक, आंशिक दाब, या हम कह रहे हैं पार्शियल प्रेशर। क्लियर हुआ? ध्यान रखिएगा पार्शियल प्रेशर तो हमेशा की जो अधिक आंशिक दाब से कम आंशिक दाब की ओर क्या होगा, गैसों का विसरण होगा। क्लियर? अब यहां पर हमको देखना है क्या, जैसे हम एक क्या बना लेते हैं, ये हमारी क्या है, अल्वेओलाई, अल्वेओलाई है, कुपिका है, कुपिका, ठीक है। और ये क्या है, ये है हमारी ब्लड कैपिलरी है। क्या है? ब्लड कैपिलरी। अब ध्यान रखिएगा, अल्वेओलाई है और इनमें सिंपल स्क्वेमोस क्या होता है, एपिथेलियम होता है, जिसमें गैसों का आदान प्रदान क्या हो जाता है, इजीली हो जाता है। भैया हम कह रहे हैं कि जो अंगूर लता की बात करी ना हमने, एक पूरा एक पूरा एक मेन ब्रांच आई जो ट्रेकिया हो गया, और फिर क्या हो गया, अलग अलग ब्रांचें हो गई, और एक एक अंगूर जो है उनको उसमें से एक अंगूर को हमने निकाल दिया तो वो क्या हो गया, अल्वेओलाई हो गई, जो फेफड़ों की या लंग्स की क्या है, संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है, फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट है। क्लियर? यहीं पर क्या हो रहा है, ऑक्सीजन आ रही है, ठीक है, और ये लंग्स में होती है, और ये कहां पर जुड़ी होगी, जो हम कह रहे हैं ये ब्लड कैपिलरी में। ये वाली हमारी क्या है, ब्लड कैपिलरी, और स्पेशली यदि हम बात करें तो ब्लड कैपिलरी में कौन सी बात करेंगे हम, यहां पे एक होगा पल्मोनरी आर्टरी, और पल्मोनरी आर्टरी में क्या होगा, पल्मोनरी आर्टरी में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, अशुद्ध रक्त होता है, होता है, बिल्कुल होता है, ठीक है। तो अशुद्ध रक्त होगा मतलब यहां पर CO2 होगी, है ना। अब हम कह रहे हैं कि ये जो अल्वेओलाई में क्या होगा, अल्वेओलाई में क्या होगा, तो अल्वेओलाई में हम कह रहे हैं O2 होगा, होगा कि नहीं होगा O2, ठीक है। अब O2 कहां पर जाएगा, O2, O2 जाएगा हमारा कहां पर, ब्लड में, है ना। और ये वाली ब्लड इधर वाली यहां पर हम देख लें तो ये पल्मोनरी आर्टरी हो गई और ये क्या हो गया, पल्मोनरी वेन हो गई। और पल्मोनरी वेन में क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो ऑक्सीजन यहां पर आ गया, आ गया ऑक्सीजन। अब वहीं पर अगर हम देखें तो ये जो CO2 है, ये CO2 कहां चले गया, CO2 कहां था, CO2 इसमें था, CO2 कहां चले गया, ऊपर। क्लियर, CO2 कहां पर चले गया, ये CO2 है ना। अब हम देखते हैं कि जब हमने कहा था कि जो भी गैसें हैं उनका आदान प्रदान हो रहा है, तो हमेशा जो पार्शियल प्रेशर है वो पार्शियल प्रेशर से अधिक पार्शियल प्रेशर से कम पार्शियल प्रेशर पर गैसें जाती है। तो अब आप देखिए कि यहां पर ऑक्सीजन की मात्रा कम थी, बिल्कुल कम थी, तो यहां पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर की बात करें, ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर P से प्रेशर हो गया, तो PO2, PO2 का पार्शियल प्रेशर यहां पर क्या है, PO2 का पार्शियल प्रेशर 104 mm Hg होता है, है। और नीचे कितना था, तो हमने कहा यहां पर PO2 जो है वो 40 था, है ना। इधर हम देखते हैं यहां PO2 कितना था, इसमें ब्लड में इधर वाले पल्मोनरी आर्टरी में ऑक्सीजन कम थी, अशुद्ध रक्त है, तो हमने कहा यहां PO2 है, है ना। PO2 का मतलब PO2 पार्शियल प्रेशर कितना है, तो हम कह रहे हैं 40 है, 40 एम एम एच जी है। तो आप बताओ यहां पर 104 है तो 104 से कहां पर आ गया, नीचे आ गया ना, क्लियर है। तो जैसे ही ऊपर अधिकता अल्वेओलाई में ऑक्सीजन आ गई थी, हमने जब सांस ली तो उसको कहां जाना है, उसको ब्लड में जाना है और ब्लड में आ गई। अब जैसे ही आई तो यहां पर क्या हो गया, शुद्ध रक्त हो गया, शुद्ध रक्त हो गया ना। अब शुद्ध रक्त हो गया और हमको मालूम है कि अपवाद है कि जो फुफ्फुसीय धम शिरा है उसमें शुद्ध रक्त होता है और फुफ्फुसी जो धमनी होती है उसमें अशुद्ध रक्त होता है। अब जब अशुद्ध रक्त है तो अब आप देखिए कि मैंने एरो कार्बन डाइऑक्साइड का ऊपर बनाया है, तो अब आप देखो कि यहां पर कितना है PO2, PCO2 का मतलब कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर जो है 45 से लेकर 46 एम एम एच जी है। तो ये कहां चली गई, अधिक से कम की ओर। और यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर बहुत ही कम था तो यहां पर कितना है, PCO2 क्या है, यहां पर PO2 कितना होगा, कितना होगा, 40 होगा। तो 45 से कार्बन डाइऑक्साइड रक्त में ज्यादा थी और अल्वियोलाई में कम थी, 40 थी, तो कम से अधिक से कम की ओर चली गई। तो यहां पर अब ऑक्सीजन क्या हो गई, ऑक्सीजन नीचे आ गई, कार्बन डाइऑक्साइड अल्वियोलाई में चली गई और क्या हो जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल देंगे हम। क्लियर हो गया ये कंप्लीटली। अब हम आगे चलते हैं, एक टेबल के रूप में भी हल्का सा हम लोग देख लेते हैं। आइए, यहां पर कितना हो जाएगा ऑक्सीजन का PO2 पार्शियल प्रेशर, अब यहां पर 95 हो जाएगा, है ना, ध्यान रखिएगा। क्लियर। तो हमने कहा O2 का अल्वेओलाई में कितना होगा, अल्वेओलाई में 104 होगा mmHg। CO2 का कितना होगा, तो हम कह रहे हैं कितना अल्वेओलाई में कितना होगा, तो अल्वेओलाई में हमारा क्या होगा, 40 कम है यहां पर, ये ज्यादा है। और ब्लड की बात करें तो ब्लड में ये चले जाएगा, यहां 95 हो जाएगा ऑक्सीजनेटेड। और ये कितना है भाई, यहां पर ज्यादा था तो ये किस में चले गया, ये कितना था 45, है ना। ये एक थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मैंने ज्यादा नहीं बताया आपको। तो अधिक से कम की ओर, है ना, अधिक से कम की ओर। तो अल्वेओलाई में ऑक्सीजन ज्यादा है और ब्लड में कम है, तो ब्लड में ऑक्सीजन आ जाएगी और ब्लड में CO2 ज़्यादा थी तो वो किसमें चली जाएगी? आपके अल्वेओलाई में, क्योंकि अल्वेओलाई में CO2 कम है और हमको उसको बाहर भी भेजना है। तो ये गैसों का क्या हो गया? विनिमय हो गया। ठीक है, गैसों का विनिमय कहां पर हो रहा है? तो हमने कहा अल्वेओलाई में। कहां पर ये हो रहा है? आपके ब्लड में और पूरा अल्वेओलाई और ब्लड के बीच में। ठीक, अब अगला हम चलते हैं, क्या अगला हम जो चलेंगे वो क्या हो जाएगा? <clears throat> वो होगा आपका ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस। अब तो एक्सचेंज हो गया कि भैया मैंने आपको कुछ दे दिया, आपने मुझे कुछ दे दिया, आपको मैंने जो दिया आपको उसको कहीं और भेजना है, मैंने जो लिया मुझे कहीं और भेजना है। तो अब जो मेरी ऑक्सीजन है, जो ऑक्सीजन ली है ब्लड में, जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन कहां किसको रिक्वायरमेंट है? तो बोले सेल को रिक्वायरमेंट है। तो अब वो जो ऑक्सीजन है वो आरबीसी के साथ में आरबीसी में जाएगी, आरबीसी में हीमोग्लोबिन के साथ बॉन्ड होगी और कहां चली जाएगी? सेल में चली जाएगी। तो ये क्या हुआ आपका? ये आपका ट्रांसपोर्टेशन हुआ और वो क्या करेगा? ऑक्सीडेशन करेगा। अब सेल में हीमोग्लोबिन के साथ क्या हुआ? ऑक्सीजन मिल जाती है तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन होता है और यही जाके क्या होगा? ऑक्सीडेशन करेगा किसका? ग्लूकोज का। तो ये क्या कहलाता है? सेल्यूलर रेस्पिरेशन। ठीक है, तो सबसे पहले हम अभी क्या देखेंगे? अभी हम देखेंगे transportation of oxygen and carbon dioxide. Oxygen और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का परिवहन हम देखेंगे। तो कौन सी प्रोसेस हो गई? सबसे पहले हमारी हुई क्या? जो है एक्सटर्नल रेस्पिरेशन में हमने क्या देखा, बाह्य श्वसन में हमने सबसे पहले क्या देखा भैया? हमने ब्रीदिंग को देखा, श्वास क्रिया को देखा। श्वास क्रिया दो में हुई, यांत्रिक क्रिया थी कि इनहेलेशन किया, इंस्पायरेशन, और ऑक्सीजन को छोड़ दिया। ठीक है, फिर दूसरे में हम आए तो क्या हुआ? गैसों का विनिमय, ExchangeOf GASES हुई। ठीक है, क्या हुई? ExchangeOf GASES हो गई। अब तीसरा हमारा क्या आएगा? तीसरा हमारा आएगा क्या? ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस। ठीक है, आइए आइए हम लोग ट्रांसपोर्टेशन देखते हैं। ट्रांसपोर्टेशन के पहले एक जो टेबल है थोड़ा सा हम देख लें कि जो रेस्पिरेटरी गैस है, रेस्पिरेटरी गैस है, श्वसन गैसें हैं। श्वसन गैसें में मुख्य रूप से कौन सी हो गई? ऑक्सीजन। एटमॉस्फेरिक वायुमंडलीय गैस कौन सी है? है वायुमंडलीय गैस की बात कर ले हम, वायुमंडलीय गैस का हम लोग <clears throat> जो प्रेशर देख रहे हैं वो देख रहे हैं। फिर अल्वेओलाई में क्या रहेगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में क्या रहेगा, ठीक है। अल्वेओलाई मतलब कुपिका, ऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब अशुद्ध रक्त और डीऑक्सीजनेटेड मतलब अशुद्ध रक्त और ऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब शुद्ध रक्त और यहाँ पर ऊतक। तो यहाँ पर एक हल्का सा मैं बता रहा हूं कि जो मैंने वहां पर बताया कि ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो कितना है, 159 में एम एम एच जी, ठीक है। फिर अल्वेओलाई में मैंने बताया था कितना हो गया, ये सब एम एम एच जी में है, 104 होता है। अब 104 है, पर अब देखो जो रक्त जो कैपिलरी है वहां पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में कितना है, 40 है। तो ये क्या होगी, अधिक से कम की ओर जाएगी। तो यहां पर जब जाएगी तो वो ब्लड क्या हो जाएगा, ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, मतलब यहां कितना हो जाएगा, 95। क्लियर। तो टिश्यू में कितना पहुंच गया, 95। अब हमको मालूम है कि कार्बन डाइऑक्साइड क्या है भैया, 0.3% है, ठीक है। अब ये क्या हो रहा है, ये जो है अब अल्वेओलाई में कम है, हमको बाहर निकालनी है, पर वहीं पर यहां पर देखिए यहां ज्यादा है, किसमें, ऑक्सीजन डी क्यों हो रहा है डीऑक्सीजनेटेड, अशुद्ध रक्त क्यों हो रहा है, क्योंकि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ गई है, इसलिए ये क्या है, यहां ये इधर आ जाएगा। क्लियर हुआ, क्योंकि और 104 से ये इधर चले गया। ध्यान, अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड में जब यहां डीऑक्सीजनेटेड था तो 45 था, ठीक है, इसको कम करना है तो जब ये इधर चले गया तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम हो गई, मतलब कितनी हो गई, 40। तो आप देखिए ऊतक में कितना हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम हो गई। तो ये एक टेबल का ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये एम एम एच जी में ध्यान रखना। पी से हमने क्या बोला, प्रेशर को बताया है। अब हम आते हैं किस पर, हम आते हैं यहां पर गैसों के, के गैसों का परिवहन, मतलब transportation, transport of, transport of gas, और किसका, ऑक्सीजन और किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का। इसको हम देखते हैं। तो अब हम कह रहे हैं कि गैसों के परिवहन का जो माध्यम है, जब medium of transport of gases, वो क्या होता है, वो होता है ब्लड। क्या होता है, ब्लड होता है। इस ब्लड में ही हम क्या बोलेंगे, इस ब्लड में ही क्या घुली हुई है, इसी ब्लड में यदि हम देखें तो O2 है, और इसी ब्लड में क्या है, CO2 है। इसको हम देखेंगे तो वन बाय वन करके हम देखते हैं कि इस ब्लड में, इस रक्त में, इस रक्त में, इस रक्त में ऑक्सीजन कितना है, कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, और ये किनसे बाउंड होके, ऑक्सीजन किससे, किसके माध्यम से ब्लड में प्रवाहित होगी और कार्बन डाइऑक्साइड किस में, अ, किस रूप में रहेगी, इसको हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले हम किसका परिवहन देखेंगे, तो सबसे पहले हम, सबसे पहले यदि हम देखें तो हम ऑक्सीजन का, किसका, ऑक्सीजन का परिवहन देखेंगे, ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन। अब ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन को यदि हम देखें तो क्या होगा, अब यहां पर हम कह रहे हैं कि जो 97% जो ऑक्सीजन है वो ब्लड में, वो ब्लड में क्या होगी, किससे जुड़ रही है, आरबीसी। कहां पर 97% ऑक्सीजन ब्लड में किससे जुड़ रही है, आरबीसी में। और आरबीसी में किससे जुड़ रही है, वो जुड़ रही है हीमोग्लोबिन से। किससे जुड़ रही है, हीमोग्लोबिन से। और हम यहां कह रहे हैं कि एक हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल, एक हीमोग्लोबिन के मॉलिक्यूल से चार ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और हमने कहा कि, अ, हीमोग्लोबिन होता किसमें है, तो हमने कहा ये आरबीसी है आपकी, ये आरबीसी है, और इसी आरबीसी में क्या हो गया, हीमोग्लोबिन होता है, बहुत सारे मॉलिक्यूल होते हैं, और इसी हीमोग्लोबिन में एक हीमोग्लोबिन से कितने, चार ऑक्सीजन के क्या मिलेंगे, मॉलिक्यूल मिल जाएंगे। मतलब मैं कहूं कि आरबीसी ब्लड में, ब्लड एक क्या है, रास्ता है, ठीक है, उस में आरबीसी एक कार के रूप में है, ठीक, और उस कार का ड्राइवर है हीमोग्लोबिन, और सवारी कितनी है, सवारी किस रूप में है, ऑक्सीजन के रूप में, और सवारी कितनी है, पैसेंजर कितने हैं, चार हैं। क्लियर। तो उस आरबीसी रूपी कार में ड्राइवर हीमोग्लोबिन कितने ऑक्सीजन पैसेंजर को लेके जाएगा, चार। क्लियर। और अगर हम कहें कि हीमोग्लोबिन, तो हीम जो पार्ट है वो किस रूप में होगा, हमने कहा आयरन हो गया प्लस टू, फिर प्लस टू हो गया, ऐसे चार ये आयरन फेरस फॉर्म में होंगे, क्लियर। और यहां पर एक ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन और एक ऑक्सीजन, और ये सब क्या है, हीमोग्लोबिन है। क्लियर हो गए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब, अब हम कहते हैं कि भाई तीन परसेंट कहां चली गई, तो तीन परसेंट जो रिमेनिंग थ्री परसेंट ऑक्सीजन है वो क्या हो जाएगी, वो प्लाज्मा में। हमने कहा ना एक लिक्विड पार्ट होता है और एक क्या होता है, सॉलिड पार्ट। तो सॉलिड पार्ट में क्या आरबीसी हो गई, डब्ल्यूबीसी हो गई और प्लेटलेट्स हो गई। और लिक्विड पार्ट क्या है, प्लाज्मा हो गया। क्या हो गया, प्लाज्मा, प्लाज्मा। और प्लाज्मा में क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी, घुल जाती है, घुलित अवस्था में। क्या हो जाएगा, घुलित अवस्था में। अब आगे जाके हम यही कह रहे हैं कि <clears throat> यही ऑक्सीजन जब ऑ-, मिलती है तो क्या बना लेगी, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। क्या बना लेगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लिया, ठीक है। और यही कहां चले जाएगा, आखिरी में टिश्यूज पे जाएगा, और इसमें से क्या हो जाएगा, पूरा ऑक्सी हीमोग्लोबिन वहां पर क्या होगा, ये टूट जाएगा अलग, इस हीमोग्लोबिन का ऑक्सीडेशन नहीं होता है, तो एक रिवर्सिबल क्रिया चलेगी और क्या हो जाएगा, हम देख रहे हैं। आइए एक इक्वेशन देख लेते हैं। मैंने कहा कि ये एच बी और ओ फोर, ये तो अल्वेओलाई, अल्वेओलाई, तो यहां पर एच बी, एच बी ले रहे हैं हम। देखिए ये यदि हम देख रहे हैं, एक इक्वेशन हम देख लें तो क्या हुआ, हीमोग्लोबिन से क्या जुड़ गए आपके, ये हो गया ऑक्सीजन, किसमें, अल्वेओलाई में, तो H B four O eight हो गया। फिर यहीं से क्या हो जाएगा, ये टिश्यू में चले गया और फिर टूट जाएगा, टूट जाएगा कि नहीं टूट जाएगा। तो इस तरीके से हमने देख लिया ऑक्सीजन का परिवहन, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, किसमें होगा, आरबीसी के हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ता है। क्लियर हो गया। और अब यहां पर, यहीं पर आगे जाके इसी, यहीं पर क्या हो जाता है, ये यही जो बात कर रहे हैं यही सेलुलर रेस्पिरेशन है। सेलुलर रेस्पिरेशन जो प्लांट फिजियोलॉजी में आता है, हम पढ़ेंगे इसको, ठीक है। ये कोशिकी श्वसन हो गया, कोशिकी श्वसन। अब हम देखते हैं क्या, देख ध्यान एक बार फिर है कि 97% जो है वो जो ऑक्सीजन है वो किसमें, किस क्या है, आपके हीमोग्लोबिन से मिल जाती है, किसके थ्रू, आरबीसी के थ्रू। 3% किसमें डिसॉल्व हो गई, प्लाज्मा में। अगला हम चलते हैं, हम किसकी बात करेंगे, अब हम करेंगे CO2 का परिवहन।
मतलब ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना भाई, है ना। चलिए अब हम बात कर रहे हैं कि जो 70% जो CO2 है वो किस रूप में होता है भाई, तो वो होता है बाइकार्बोनेट। क्या होता है? बाइकार्बोनेट। क्या हुआ? बाइकार्बोनेट के रूप में। फिर 20 से 25% CO2 जो होता है वो आरबीसी में कार्ब एमिनो, कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन के रूप में। क्लियर? ठीक है। अब बचा लगभग 7% जो होता है CO2, वो क्या होगा? CO2 जो होगा वो क्या हो जाएगा? वो प्लाज्मा में, प्लाज्मा में घुल जाता है, में घुलित अवस्था में। क्लियर हो गया बेटा ये? तो 70% क्या है का, जो बाहर वो हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड किस रूप में होगा? बाई परिवहन बाइकार्बोनेट के रूप में, 20 से 25 जो होगा कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन के रूप में, और जो रिमेनिंग है 7% लगभग वो क्या होगा? प्लाज्मा में घुलित अवस्था के रूप में होगा। तो ये क्या हो जाता है आपका CO2 का ट्रांसपोर्टेशन। ठीक, अब हम देखेंगे क्या, अगले लेक्चर में हम सेल्यूलर रेस्पिरेशन की बात करेंगे, शॉर्ट में सेल्यूलर रेस्पिरेशन की बात करेंगे, और क्या करेंगे, रेस्पिरेशन से रिलेटेड क्या होगा, जो डिसीजेस है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो आज इतना ही, फिर अगले लेक्चर में मिलते हैं। Thank you so much.